तो आईए वीडियो की शुरुआत करते हैं तो आईए सबसे पहले हम जानते हैं इनकी शारीरिक संरचना के वारे में इनकी लंबाई 5 फुट 5 इंच है वजन इनका 70 किलोग्राम है आँखों का रंग भूरा बालों का रंग काला इनका उपनाम इस्टेंट हीरोईन है वेवसाई अबनेत्री और मॉडल आईए जानते हैं इनके व्यक्तिकत जीवन के बारे में इनकी जनमति थी 31 जुलाई 1947 है आईउ वर्ष 2018 में 71 वर्ष के लगवग जनमिस्तान बॉम्बे बॉम्बे प्रेसिडेंसी ब्रेटिश भारत राश्टी था इनकी है भारती है ग्रेनगर मुंबई भारत बर्तमान में वे लंदन में रहती है इनका धर्म है इसलाम शौक और अभिरुचिया नत्य करना और पुस्तके पड़ना प्रेम संबंदे एवं अन्य जानकारिया बैवाह किस्ती इनकी बिवाहित है बॉइफ्रेंड शम्मी कपूर परिवार यानि पती मयूर मादवानी एक ब्यवसाई है इनके बच्चे बेटा कोई नहीं है बेटी दो हैं नताशा मादवानी और तानिया मादवानी दोस्तों इन्हें मिले हुए पुस्कार हैं वर्ष 1970 में उन्हें फिल्म खिलाउना के लिए सरुषेष्ट अबनेत्रिक रूप में वर्ष 1978 में उन्हें फिल्म जगत में महित्पुन योगदान देने के लिए आएफ-उ अवार्ड से समानित किया गया तो इनके पिता का नाम अब्दुल्सलीम असकारी है माता शदी हबीब आगा भाई और बहन भाई शहरू शहजात बहन मल्ल का असकारी आईए जानते हैं इनका धन संबंदित विब्रड इनकी आए साड के दशके दोरान लगबग दो लाग पचास हजार थी आईए जानते हैं मुम्ता से जुड़ी कुछ रोचक जानकारियां आईए जानते हैं क्या ये धुम्रपान करती हैं ग्यात नहीं क्या मुम्ता शराप पीती हैं जी हां उनके माता पिता अब्दुलसलीम असकारी और हवीब आगा इरान से संबंद रखते थे वर्ष 1947 में मुम अधर रहा था जिसके चलते मुम्ता और उनकी बहन फिल्म जगत में कार करने का फैंसला किया 13 साल की उम्र में मुम्ता ने फिल्म इंडिस्ट्री में कदम रखा मुम्ता ने हिंदी फिल्म में सोने की चीडिया 1958 बन से एक बाल कलाकार के रूप में अपने करियर के समय कई सकती हूं कि मेरे करियर को दारा सिंग ने बनाया है क्योंकि उनके साथ फिल्मे करने के बाद मुझे अच्छे आफर मिलने शुरू हो गए थे दोस्तो दिल्चस्प बात ये है कि मुम्ताज उस समय दो दर्शमलब पांच लाग लेती थी उस समय उनकी भूमिका कुछ रोमांटिक द्रिश्चों और कुछ गानों के लिए बहुत छोटी होती थी एक साथ छातकार के दोरान उन्होंने कहा कि मुझे अभी भी याद है कि मुझे दो दर्शमलब पांच लाग का वेतन मिलता था जो उन दिनों एक बड़ी राशी मानी जाती थी मुम्ताज ने राईश्खन्या के विपरीत फिल्म दो रास्ते 1979 में मुझे भूमिका निवाई थी इस से पहले सिनेमा में उन्होंने कई B-grade फिल्मों में भी काम किया था दोस्तो फिल्म हारे राम हारे कृष्णा 1971 में देवानंद ने पहली बाद मुम्ताज को अपनी बहन की भूमिका निवाने के पेशक्षकी लेकिन उन्होंने फिल्म करने से मना कर दिया क्योंकि वे आउन स्क्रीन देवानंद की बहन की भूमिका नहीं करना चाहती थी इसके बाद जीन तमान ने इस भूमिका को निवाया उन्होंने फिल्म बंदे हात 1973 में पहली बार अम्ताब बच्चन के साथ कार किया जिसमें अम्ताब बच्चन ने पहली बार दोहरी भूमिका निवाई थी उस तो मुम्ताज की खुबसूरती का हम इस बास से पता लगा सकते है उस समय के प्रतिश्चित अविनेता शम्मी कपूर देवानंद जिते अंदर धर में अंदर सभी उनके प्यार में पागल थे मुम्ताज ने एक साथ चात कार में कहा कि मैं इतनी खुबस नसीब हूँ कि इतने प्रतिश्चित अविनेता मुझे इतना प्रेम करते थे लेकिन जरूरी नहीं कि अपने हर साथी कलाकार के साथ प्रेम संबंद बनाएं ममताज ने शम्मी कपूर के बारे में बताते हुए कहा कि मेरा और शम्मी के बीच फ्रेम संब्द थे उस समय मेरी उम्र 18 साल की ही थी तब ही शम्मी ने मुझे शादी करने के लिए प्रस्ताबित किया और उन्होंने कहा कि फिल्म करियर को छोड़ना पड़ेगा लेकिन उस समय में अपने करियर को बनाना चाहती थी और इसलिए मैंने शम्मी कपूर से विवाग करने से मना कर दिया अपने करियर के शुरुआती च्रण में ममताज ने वर्ष 1974 में 27 साल के उम्र में बेवसाई मयूर माधवानी के साथ दोहा किया जिसके कारण उन्होंने फिल्म करना छोड़ना पड़ा और लंदन चले गए उनकी दो बेटी हैं नताशा और तान्या है तो उस दो ममताज अपने बतीजे शाद रंदावा की फिल्म आवार अपन की शूटिंग देखने गई शूटिंग के दवरान ममताज ने जब वैनिटी वैन को देखा और बोली आज कल के अमनेताओं को कितनी सुविदा है और एक हमारे समय में तो कई बार हमें जंगल में कपड़े बदलने पड़ते थे दो लोग कपड़े का परदा बनाते थे और उसके पीचे हमें कपड़े बदलने पड़ते थे दोस्तों उनके भाई के अनुसार मुंबई के काटर रोड पर इस ठित ममताज का गर मीना कुमारी ने उपहार सरू बेंट किया था उस समय ममताज ने मीना कुमारी के लिए एक फिल्म की थी और उन्होंने मुम्ताज को उस फिल्म के लिए तीन लाग देने का वाइदा किया था इसके बाद जब मीना कुमारी बीमार हुई और उन्हें गले का कैंसर त्रोट कैंसर हो गया तो उन्होंने मेरी बहन को बलाया और कहा अब मेरे बचने की उमीद हैं और इसलिए फिल्म की फीस चुकाने के लिए मीना कुमारी ने कार्टर रोड पर इस सिद्बंगले को मुम्ताज को भेट सुरूप में दे दिया था सूत्रों के मताबिक राज कपूर की फिल्म मेरा नाम जोकर में पहले मुम्ताज कारी करने वाली थी लेकिन फिल्म में दो रास्ते आपकी कसम प्रेम कहानी दुश्मन रोटी फाउलाद आदी और तूफान तारजन एंड किंग कॉंग बॉकसर जाब जवान मर्द जैसी करीब सौ से भी अधिक फिल्मों में काम किया और सफलता प्राप्त की एक के बाद एक जब उन्हें पता चला कि फिल्म बं करते हैं ताब उन्होंने बिना किसी को कहे कार की चावी अमताब बच्चन को सौप दी और स्वय में अमताब की साधान कार ले ली उस तो हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट के माद्यम शेय बश्य बताए चैनल पर पहली वार विजिट कर रहे वीडियो पसंद आने पर उसे लाइक अवश्य करें धन्यवाद